Hello students, welcome back to my YouTube channel PROF.SHUBHAM TIWARI, जहां पे चल रही है हमारी F Y B com class, F Y B F and F Y B M S class semester two complete maths की सीरीज। और टॉपिक चल रहा है हमारा interest and annuity. Election number आपको देखने मिलेगा 14। हर एक क्लास बी कॉम क्लास की प्लेलिस्ट मैंने अलग बना दी है, आप जाके वहाँ पे देख सकते हो। बैफ क्लास वाले बच्चों की बात करूँ, आपके प्लेलिस्ट अलग नाम से F Y B F sem two maths के नाम से आपका बना दिया 2024 के नाम से। B M S class sem two maths 2024 के नाम से बी एम एस क्लास की प्लेलिस्ट बना दिया हूँ। टॉपिक है आपका वैल्यू ऑफ annuity, जिसको आप बोल सकते हो, इसका और भी नाम है, क्या नाम से आपका टॉपिक है, एक तो presentworth, presentworth के नाम से जाना जाएगा, या फिर Presentvalue के नाम से, Presentvalue, कोई भी नाम आए आपको ध्यान में रखना है कि ये टॉपिक है। और पहचान भी बताऊंगा कैसे आप पहचानोगे कि ये Presentvalue का ही सम है। क्लियर है कि नहीं? हर एक क्वेश्चन क्लियर बताएंगे। चलिए ये क्वेश्चन जरा आप ध्यान दो। पहला, फाइंड द Presentvalue. अब यहाँ पे आप देखोगे क्लियर ये लाइन मेंशन कर रहा है कि क्या है, Presentvalue हमें चाहिए। क्लियर है कि नहीं? Presentvalue क्लियर मेंशन किया तो सर इसमें तो पहचान की जरूरत ही नहीं पड़ी। आगे लिख रहा है of an immediate annuity of rupees ten thousand per annum for four years at the rate of nine percent per annum. अब यहाँ पे आपको मैंने ये नहीं बताया Presentvalue का क्या फॉर्मूला था। Presentvalue का फॉर्मूला सीखेंगे कि Presentvalue पीबी निकालना है। पीबी निकालना बहुत आसान है। फॉर्मूला क्या सिखा रहा है जरा वो देखते हैं। सी ब्रैकेट में one minus V power N upon में आई। अब जरा ध्यान रखना, बहुत सिंपल टॉपिक है। फॉर्मूला एक इंपॉर्टेंट है कि याद होना चाहिए। वी वी बोले तो Presentvalue equal to C, जिसको बोलते हैं कैश फ्लो या फिर पेमेंट आप बोल सकते हो। ब्रैकेट में one minus V power N upon में आई। अब आपके लिए एक न्यू कॉन्सेप्ट यहाँ पे आता है कि वी कैसे निकालोगे आप। इसका इजी है one divide by one plus I, इसका फॉर्मूला याद रखना। दो ही चीज़ इंपॉर्टेंट है कि ये भाई ये फॉर्मूला याद होना चाहिए Presentvalue का, सी ब्रैकेट में one minus P power N upon में आई। अब आपको सी का मतलब पता है, आई का मतलब पता है, सिर्फ एक न्यू कॉन्सेप्ट आपके लिए वी, वी निकालना मतलब वन अपॉन में वन प्लस आई करना इजी हो जाएगा। अब जरा क्वेश्चन रीड करते हैं क्या क्या डिटेल्स है। इमीडिएट annuity कितना दे के रखा है, टेन थाउजेंड। It means आपका सी जो था, सी जो है वो टेन थाउजेंड। सी में कोई दिक्कत नहीं भाई, सी निकालना आसान हो गया। नंबर ऑफ ईयर की जब आप बात करते हो कितना दिया है, फोर ईयर, ये भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। रेट ऑफ interest कितना दिया है, नाइन परसेंट पर एनम।
अब इसको आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा ना इसमें, कैसे, I equal to, तो नाइन परसेंट बोले तो डिवाइड बाई हंड्रेड कितना आएगा आपका, जीरो पॉइंट जीरो नाइन आएगा। I think हर एक बच्चे को समझा होगा, ये तो ईजी था भाई परसेंट को कन्वर्ट करना, क्लियर है कि नहीं है। कैल्सी पे आप ले लेना, नाइन डिवाइड बाई हंड्रेड तो जीरो पॉइंट जीरो नाइन आपका आ रहा है। चलिए वी निकालते हैं, क्या फॉर्मूला बता रहा है, वन अपॉन में वन प्लस आई बोले तो कितना आया, जीरो पॉइंट जीरो नाइन आ रहा है, यही आ रहा है। चलिए कैल्सी पे one plus sorry one plus zero point zero nine किया आपने, कितना आ रहा है वन पॉइंट जीरो नाइन, कितना आ रहा है आपका one divide by one point zero nine, तो कैल्सी पे डिवाइड कर दो, one divide by one point zero nine, तो फाइनल आंसर आ रहा है zero point nine one seven four three. यही I hope हर एक बच्चे का आ रहा होगा, क्या आ रहा है zero point nine one seven, clear है। ये अगर आपने कर लिया, वैल्यू पुट कर दो। देखो बहुत सिंपल टॉपिक, बस इंपॉर्टेंट क्या है इसमें पता है कि एक तो आपको पहचान पता होनी चाहिए जो कि मैंने यहाँ क्लियर करा दिया, सेकंड फॉर्मूला याद होना चाहिए, उसका कॉन्सेप्ट आपको याद कर लेना है। चलिए दो तीन एग्जाम्पल प्रैक्टिस करोगे तो वैसे भी याद हो जाएगा। सी की वैल्यू कितना, क्वेश्चन क्लियर मेंशन कर रहे हैं ten thousand, bracket one minus V, V का मतलब क्या होता है आपको ये देखो दिख रहा है zero point nine one seven, zero point nine one seven, power कितना लगाना है फोर, पावर कितना लगाना है फोर डिवाइड बाई आई कितना है जीरो पॉइंट जीरो नाइन। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ आप लोग सुनो यहाँ पे, सी आई थिंक समझ में आ गया ten thousand, one minus V की वैल्यू कहाँ से मिली इधर से zero point nine one seven, but कैल्सी पे अभी जितना आया था मैंने वही रखा है, ये सीधा का ये इंपॉर्टेंट है, कैल्सी से आपको कैंसिल नहीं करना, उतना ही रखना आपको। पावर फोर लगा दिया आपने क्योंकि एन कितना था अपना फोर था, और आई की वैल्यू आपने यहाँ से देख के कॉपी कर लिया। सबसे इंपॉर्टेंट यही होता है जहाँ बच्चे गलतियाँ कर देते हैं, जीरो पॉइंट नाइन वन सेवन लिखना है बट कैल्सी पे आपका पूरा रहेगा। कितने टाइम करना है, फोर टाइम आपको करना है, तो मल्टीप्लाई आपको कर लेना है, फोर टाइम सिखाया आपको मैंने कैसे करना, मल्टीप्लाई कर लेना है। इसका कॉन्सेप्ट एक बार फिर से मैं यहाँ क्लियर करा दूं ये कैसे किया जाता है। जितना भी आपका आंसर आया था zero point nine one seven four three double one nine two double six, I hope हर एक बच्चे का यही आया होगा। आपको करना है मल्टीप्लाई इक्वल टू कर लेना है, ये हो गया आपका टू टाइम, फिर से इक्वल टू कर लेना है, ये हो गया थ्री टाइम, फिर से इक्वल टू कर लेना है, ये हो गया फोर टाइम। और देखो फोर टाइम करने के बाद कितना आंसर आ रहा है वो मैं फिर से बता रहा हूँ आपका कितना आंसर आ रहा है। पहले तो ये सेम कॉपी करो आप, टेन थाउजेंड, ये हो गया वन माइनस फोर टाइम जब आपने किया zero point seven zero eight, आगे आ रहा है four two five two one, ये आपका कैल्सी पे रहेगा बट आपको लिखना इतना ही है, क्लियर है कि नहीं। Divide by zero point zero nine, क्यों नहीं कैंसिल करने की बात हो रही है, आगे ध्यान से सुनो, माइनस वन कर दो आप, जितना भी आपका आंसर है इसमें से माइनस वन करना है। निगेटिव आएगा बट निगेटिव नहीं लिखना है क्योंकि अपोजिट माइनस आपने किया ना, तो जो आंसर है आप सिर्फ वो लिखो। तो कितना आ रहा है ten thousand multiply zero point two nine टू नाइन वन ये आ रहा है ना, two nine one five seven four seven double eight nine five. आपको कैलसी पे पूरा लिख लेना है। अपॉन में कितना है, zero point zero nine, zero point zero nine, multiply ten thousand. कैलसी पे जितना भी था उतना ही रखना है, मल्टीप्लाई टेन थाउजेंड। तो फाइनल आंसर ज़रा ध्यान दो, सॉरी फाइनल नहीं, अभी डिवाइड भी देना बाकी है। आ रहा है two nine one five point seven four seven divide by zero point zero nine. अब ये ध्यान रखना, कोई बच्चा ये नहीं बोलेगा सर यहीं पे राउंड फिगर करना नहीं, आप वैसे ही लिखो, लास्ट में करना हो। अब डिवाइड बाई सीधा मैं कर दूंगा zero point zero nine. Final answer आ रहा है जो हमारा thirty two three nine seven point one nine eight seven, ये आ रहा है। अब इसको आप राउंड फिगर, अब यहाँ पे फाइनल आंसर पे अपने करेंगे कितना, ध्यान, ध्यान दो इधर वन नाइन है, या फिर आप यहाँ पे अगर करना चाहते हैं तो एट है, तो एट की जगह पे क्या आ जाएगा, नाइन आ जाएगा। अगर आप यहाँ पे करना चाहते हो तो नाइनटीन, भाई ये आप देखोगे एट है, एट के बाद यहाँ पे नाइन, नाइन के बाद एक बढ़ा दोगे तो टेन आएगा ना, तो बोले तो नाइनटीन की जगह पे आप क्या लिखोगे, ट्वेंटी, कितना लिख दोगे, ट्वेंटी। ये आपका फाइनल आंसर आएगा। ये आपका आया पी वी, बोले तो Presentvalue कितना है, thirty two thousand three hundred ninety seven point कितना आ रहा है, टू जीरो। क्लियर है? चलो देख लो, पहले स्टार्टिंग से नोट कर लो। यहाँ पे जो आंसर दिख रहा है कोई बच्चा कंफ्यूज नहीं होगा, sir thirty two four hundred round figure किया, I think दो या तीन रुपए का डिफरेंस आ रहा था ना, राउंड फिगर कर दिया, तो नहीं ऐसा कुछ नहीं है, आपको आपके हिसाब से चलना है, राउंड फिगर नहीं करना, क्योंकि बहुत सारे एग्जाम्पल में बुक में क्या किया, राउंड फिगर नहीं किया है। ध्यान से समझना इसके, क्योंकि इसके पहले भी, अ, इमीडिएट Annuity के कॉन्सेप्ट में आप देख चुके हो, बहुत सारे क्वेश्चन में बुक वालों ने क्या किया, अप्रॉक्स लिया है, बहुत सारे बुक में राउंड फिगर नहीं किया है। तो आपको हमेशा यही पैटर्न चलना है जो मैंने सिखाया है, सबसे बेस्ट पैटर्न यही है। चलिए नोट कर लो, नहीं समझा रहेगा ये वाला जो पॉइंट वाला कॉन्सेप्ट करा है तो अभी आगे भी फिर से मैं एक्सप्लेन करूंगा क्वेश्चन नंबर टू में भी। स्टार्टिंग से बोल रहा हूँ, दो चीज़ आपको इस टॉपिक में समझ में आनी चाहिए। पहला तो क्वेश्चन पहचान में आना चाहिए, Presentvalue का सर पता कैसे चलेगा Presentvalue का सम है, देखो पहचान इधर बता दिया, आगे भी सब में बताएंगे। फॉर्मूला सेकंड चीज़, दो ही चीज़ चाहिए, पहचान फॉर्मूला, पहचान फॉर्मूला, बाकी तो प्रैक्टिस का गेम है भाई, जितना क्वेश्चन प्रैक्टिस कर ले जाओगे उतना ईजी कॉन्सेप्ट आपका बन जाएगा। चलो नोट कर लिया आपने, नोट कर लिया, चलिए I think कर लिया होगा। तो चलिए बात करेंगे क्वेश्चन नंबर टू पे, आज के क्वेश्चन नंबर टू। पहला डाउट है सर पता कैसे चलेगा कि ये Presentvalue का समय क्लियर देखो, क्लियर मेंशन कर रहे हैं, वो भी कौन से टॉपिक का है सर, Annuity. पहचान में कोई दिक्कत नहीं है, नहीं सर। फॉर्मूला याद नहीं हो रहा है, चलो फिर से याद कराते हैं, आपको याद होना चाहिए। पी वी इक्वल टू क्या सिखाया गया आपको, सी ब्रैकेट में one minus V power N upon में आई। कोई दिक्कत तो नहीं है? फॉर्मूला याद हो गया, एक से दो बार प्रैक्टिस कर दोगे आज के क्लास में ही याद हो जाएगा फॉर्मूला, कोई दिक्कत नहीं। मैं आपसे आकर पूछूं भाई वी क्या है, तो आप बताओगे sir one divide by one plus I की बात करता है। टॉपिक यहीं पे क्लोज। अब तो प्रैक्टिस का गेम है, कैल्सी हमारे पास है ही। डिटेल जरा देख लो क्या बोला, फाइंड the presentvalue की पूछ रहे of an annuity of rupees three one three three one, बोले तो अपने को सी दे के रखा है, वन थ्री थ्री वन की बात कर रहे हैं। नंबर ऑफ ईयर देखो जरा, paid at the end of each year, मतलब इमीडिएट annuity है, क्योंकि इमीडिएट annuity का कॉन्सेप्ट आपको सिखाया था ना, एंडिंग में पेमेंट होता है। कितने ईयर के लिए? थ्री ईयर, बोले तो नंबर ऑफ ईयर कितने हो गए, थ्री ईयर्स की बात कर रहे हैं। रेट ऑफ interest की बात कर रहे हैं भाई टेन परसेंट पर एनम, बट इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा कैसे, टेन डिवाइड बाई हंड्रेड, तो कितना आया जीरो पॉइंट वन जीरो या फिर जीरो पॉइंट वन आया कि नहीं। अब ये आएगा जो वैल्यू आपका ना, ये पुट करना पड़ेगा इधर फॉर्मूले में, ज़रा ध्यान दो इधर, one divide by one plus I, one plus I बोले तो कितना zero point zero point one zero या फिर वन लिखो, बात तो वही है। तो वन प्लस आप लिख लो one plus zero point one zero किया तो वन पॉइंट वन या फिर वन पॉइंट वन जीरो आप बोल दो, कितना आ रहा है वन पॉइंट वन या फिर वन जीरो आप लिख दो। तो डिवाइड कर देते हैं, one divide by one point one, final answer zero point nine zero nine. कोई डाउट तो नहीं किसी बच्चे को? अब देखो इधर मैं क्या समझा रहा था प्रीवियस, अ, एग्जाम्पल में, कैल्सी पे मेरा आया है zero point nine zero nine zero nine zero, यही पैटर्न आ रहा है और I hope हर एक बच्चे का। तो कैल्सी में आओगे कैंसिल नहीं करना, कुछ ऐसे लिए रहो आप, क्योंकि वैल्यू पुट करेंगे तो वहाँ पे ध्यान रखना क्या करना है। नाइन जीरो नाइन ही लिखो बट कैल्सी पे अपना पूरा ये होना चाहिए। फॉर्मूले में जब वैल्यू पुट करेंगे तो सी का वैल्यू कितना one three three one, one three three one, one minus V power N, V बोले तो कितना जीरो पॉइंट नाइन जीरो नाइन, लिखना इतना ही है बट कैल्सी अपना पूरा रहेगा, कितना है zero point nine zero nine. इसकी पावर कितना लगा रहे, पावर, पावर कितने टाइम है three year, number of year आप देखोगे कितना है थ्री है, तो थ्री हो गया। अपॉन में आई बोले तो कितना आया था जीरो पॉइंट वन जीरो या फिर वन आप बोल सकते हो ना। अब देखो इधर क्या बोला था, जीरो पॉइंट नाइन जीरो नाइन ही लिखा है ना, बट कैल्सी पे अपने को क्या रखना है पूरा रखना है। अब कैसे ये कॉन्सेप्ट पावर वाला कराया था आपको क्लियर, मैंने बताया था आपको भाई मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई फिर इक्वल टू, कितना टाइम हो गया टू टाइम हो गया, फिर से इक्वल टू कितना टाइम हो गया थ्री टाइम हो गया, क्लियर है कि नहीं। अब देखो आपका आंसर आ रहा है zero point seven five one three one four eight double zero eight nine, but यहाँ पे कितना लिखेंगे देखो आप यहाँ पे वन थ्री थ्री वन की बात हो गई, वन माइनस ये पावर करने पे कितना है Zero point seven five one ही लिखूंगा, लिखूंगा इतना ही, बट कैलसी पे अपने पूरा रहेगा। ये कितना हो गया जीरो पॉइंट वन जीरो। कोई दिक्कत तो नहीं है ना, कंफ्यूजन रहेगा ज़रूर मेंशन कर दिया करो भाई। वन माइनस तो बोले तो मैंने बोला था सीधा माइनस कर दो आप वन, कोई दिक्कत तो नहीं, माइनस में आ रहा है बट माइनस क्यों आ रहा है समझ रहे हैं ना भाई, अपोजिट माइनस कर रहे हैं बट आपको माइनस वही पैटर्न में कर लेना है। कितना आंसर आ रहा है zero point two four eight, but आगे क्या आ रहा है zero point two four eight six eight five double one double nine double one. कैलसी लेके बैठना, नहीं तो एग्जाम में बहुत कन्फ्यूजन में आएगा ये पैटर्न जो सिखा रहा हूँ, जो बता रहा हूँ आपको, फिर आंसर में बहुत डिफरेंस आने लगेगा अगर आप इतने ही पैटर्न में लेके जाओगे तो। तो बेस्ट है आप सबसे पहले ये कॉन्सेप्ट, अ, पहले नोट कर लो आप, अगर आप नोट कर रहे हो तो पहले नोट करो, क्योंकि मैंने पहले बताया कि आंसर या क्वेश्चन में क्या होता है, किसी किसी में अप्रॉक्स कर दे रहे हैं, राउंड फिगर कर रहे हैं और किसी में नहीं कर रहे हैं, तो देखेंगे अभी कितना डिफरेंस यहाँ पे देखने मिलेगा। चलिए नोट कर लिया, फिर स्क्रीनशॉट आपने लिया इतना पार्ट। चलिए I think हर एक बच्चे ने कर लिया होगा इतना। आगे बात करते हैं, आगे का डिटेल्स हमें सिखा रहे हैं भाई, मल्टीप्लाई कर लेना है, मल्टीप्लाई वन थ्री थ्री वन कितना आंसर आ रहा है three three one point zero zero, but कैलसी पे आप देखो लास्ट में वन फाइव ही आ रहा है, उतना ही रखना, कोई दिक्कत नहीं। डिवाइड करो आप इसको जीरो पॉइंट वन जीरो से, कितना आ रहा है three three ten point zero zero zero. तो मैंने बताया था लास्ट में आप राउंड फिगर किया करो एकदम एंडिंग में, जब आपका आंसर आ जाए, ये आपका जो Present Value आ गया ना यहाँ पे करो आप, तो आंसर आ रहा है three three one, uh, zero point zero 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 last में वन फाइव। बट हम क्या करते हैं टू, अ, पॉइंट के बाद कितने नंबर तक जाते हैं बोलते तो टू डिजिट तक, मतलब बोले तो दो नंबर तक। कितना दिख रहा है जीरो जीरो, तो जीरो जीरो इसलिए लिखा नहीं जाएगा क्योंकि जीरो जीरो हमें नहीं लिखना है। क्लियर है कि नहीं? तो ये हमारा presentworth हो गया, बोले तो Present Value आ गई, कोई दिक्कत तो नहीं किसी बच्चे को। अब देखो फाइनल आंसर भी तो यही था, अब ये इसमें देखो एग्जैक्ट आ गया, आया कि नहीं आया? चलिए I think clear होगा कॉन्सेप्ट। किसी बच्चे को बार बार मेंशन हो रहा है भाई, कोई भी डाउट रहता है, थोड़ा सा भी कोई डाउट maths को लेके है, कोई टॉपिक को लेके, तो मेंशन कर देना वहाँ पे। क्लियर है? चलिए ज़्यादा बोर भी नहीं लगे इसलिए आज का एक लास्ट एग्जाम्पल, बहुत और सम्स की प्रैक्टिस नहीं करेंगे, बोरिंग नहीं होना चाहिए, जो बच्चे यहाँ पे कनेक्ट है बोरिंग सब ना फील हो भाई। अब यहाँ कन्फ्यूजन थोड़ा सा हो सकता है, कन्फ्यूजन क्या क्लियर करेंगे वो भी इजी टॉपिक बनाएंगे। Kartik purchased TV set and paid rupees five thousand immediately, another rupees five thousand after a year and rupees five thousand after two years. Clear है कि नहीं? अब ऐसा होता है भाई पर्चे के कहीं दुकान रहती है हमारी तो हम लोग ऐसे ही करते हैं ना, बट वन ईयर ये तो एग्जांपल दिया है, बट वहाँ पे जैसे ई एम आई वाले पे होता है भाई, ई एम आई का तो अलग कॉन्सेप्ट है क्योंकि यहाँ पे उसमें तो मंथली पेमेंट होता है, बट यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि एक साल के बाद पाँच दिया तो सेकंड साल के बाद पाँच दिया, मतलब टोटल पंद्रह हज़ार पेमेंट किया उसने। पहला जैसे खरीदा सामान, ये मोस्टली होता है भाई जहाँ से हमारा कॉन्टैक्ट होता है, जहाँ हमारा परिचय होता है ना, वहाँ पे ऐसे दुकानों पे ऐसा हो जाता है भाई, कुछ पेमेंट कर देते हैं, बाकी बैलेंस बाद में पेमेंट करते हैं। तो इसने क्या किया, पाँच हज़ार तुरंत इमीडिएटली पेमेंट हुआ है, another rupees five thousand after a year and five thousand after two years, मतलब दूसरे साल टोटल फिफ्टीन थाउजेंड का पेमेंट हुआ है, एंड दस बिकम डेप्ट फ्री। उसके बाद क्या हो गया, डेप्ट फ्री, बोले तो टोटल पेमेंट वो कर चुका है। क्वेश्चन बोल रहा है find the price of TB set if the compound interest is, interest charge was three point five per annum. Important question है, जरा पहले आप क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लो, क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट आपका लेना है। चलिए अब डाउट क्या आया समझ में आया? डाउट ये आ रहा है सर पता कैसे चलेगा कि यह Present Value का सम है, क्योंकि अभी तक की दो सम में Present Value क्लियर मेंशन कर रहा था, बट इधर तो ऐसा कुछ मेंशन नहीं है, तो आपको समझना जरा क्वेश्चन क्या बोलना चाहता है। क्वेश्चन ये बोलना जा रहा है find the price of TB set. बोला टीबी सेट का प्राइस आप बताओ, क्लियर है कि नहीं? अगर interest हमारा इतना है, interest हमारा कितना है, इतना। अब ध्यान रखना कोई बच्चा ये नहीं बताएगा sir five thousand five thousand five thousand हो गया फिफ्टीन थाउजेंड, क्लियर है कि नहीं? फिफ्टीन थाउजेंड ऐसा नहीं बताना है आपको भाई फिफ्टीन। अब कैसे पता चलेगा अभी देखेंगे, यहाँ पे बात करेंगे। Present Value, अभी अब एक बच्चों का डाउट है सर Present Value तो आपने सिखाया नहीं, कैसा लगेगा क्यों लगेगा, सब में ऐसा कोई पहचान नहीं, बताएंगे एंडिंग में, पहले आप कॉन्सेप्ट सीखो। फॉर्मूला क्या था, सी ब्रैकेट में one minus V power N upon में क्या लग रहा है आई, कोई दिक्कत तो नहीं। चलिए दिक्कत सर यहाँ एक सी की वैल्यू हमें नहीं समझ में आ रही कितना, सी का मतलब आपको क्या बताया था, कैश फ्लो पेमेंट। आप पेमेंट कितने की कर रहे हो सर, फिफ्टीन थाउजेंड, गलत आंसर है। सबसे पहला पेमेंट कितना है, फाइव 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 का पेमेंट है, बोले तो सी अपना फाइव थाउजेंड। कैश फ्लो कुछ इसी पैटर्न में हुआ है, फाइव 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 के पैटर्न में हुआ तो बोले five thousand. Number of year की बात करोगे कितना ईजी मिला कि नहीं मिला, कितने साल का पेमेंट है भाई, दो साल का। क्लियर है कि नहीं? कहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे दिख रहा है, क्योंकि दो साल में आप डेप्ट फ्री हो रहे हो तो दो साल माना जाएगा। और रेट ऑफ interest की जब बात करते हैं three point five percent per annum की बात कर रहे हैं। चलिए इसको चेंज करते हैं, three point five divide by hundred, three point five divide by hundred कर लो, zero point zero three five हो गया। चलिए आगे बात करेंगे किसका, वी की। वी आपको पता होना चाहिए क्या फॉर्मूला था, one divide by one plus I की बात करता है, तो one divide by one plus I कितना है, जीरो पॉइंट जीरो थ्री फाइव। कोई डाउट तो नहीं है। ये हो जाएगा वन डिवाइड बाई, ये ऐड कर लो आप प्लस वन, तो one point zero three five divide करते हैं, one divide by one point zero three five किया, one divide by one point zero three five कर लिया, कितना आ रहा है जीरो पॉइंट नाइन डबल सिक्स।
चलिए I think हर एक बच्चे का यही आया होगा, कोई दिक्कत नहीं है। ध्यान रखना कि और भी आंसर आ रहा है zero point nine six six one eight three five seven four eight seven, इतना बड़ा आंसर है, बट आप कैलसी पे आपको यही रखना है और लिखना इतना ही है। चलिए फॉर्मूले में वैल्यू पुट करते हैं। सी कितना था five thousand, one minus V power N, V कितना है zero point nine six six, nine six six, power कितना लगेगा टू, नंबर ऑफ ईयर आपको दिख रहा है ना। आई कितना निकाला आपने zero point zero three, zero point zero three five, square लगा है बोले तो टू टाइम, कैसे नहीं आपको सिखाया गया, मल्टीप्लाई कर दो इक्वल टू कर दो आ जाएगा। तो ये तो आपका सेम कॉपी हो गया भाई फाइव थाउजेंड, वन माइनस ये करने पे कितना आ रहा है zero point nine double three, zero point nine three three आ रहा है, अपॉन में कितना आया जीरो पॉइंट जीरो थ्री फाइव। कोई डाउट तो नहीं किसी बच्चे को? चलिए आगे पहले इतना नोट करो आप, इतना नोट कर लेना आपको। चलिए नोट किया आपने, आगे देखते हैं। जो भी कैलसी पे आपका आंसर आया था माइनस वन कर लो, तो ये कितना आ गया फाइव थाउजेंड, मल्टीप्लाई माइनस करने के बाद कितना आ रहा है zero point zero six six four, but आगे कैलसी पे अपने को eight nine two one double nine double six का पैटर्न चल रहा है, ये आपका आ गया zero point zero three five, multiply five thousand, कैलसी पे जो भी आया था मल्टीप्लाई आपको करना है फाइव थाउजेंड, कितना आ रहा है three three two point double four six, clear है। डिवाइड बाई कितना जीरो पॉइंट जीरो थ्री फाइव, चलिए करते हैं कितना आएगा, divide by zero point zero three five कितना आ रहा है nine four nine eight point four seven one, कितना आ रहा है फोर सेवन वन। तो आप राउंड फिगर कर दो तो वन हट जाएगा। ये आपने क्या निकाला ध्यान रखना, ये आपने क्या निकाला है, आप क्वेश्चन जरा समझते हैं क्या बोला गया। ये आपने निकाला Presentvalue, Presentvalue. अब क्वेश्चन जरा समझो क्या है, जो आपने डाउन पेमेंट किया, डाउन पेमेंट कितना किया फाइव थाउजेंड, ये तो Presentvalue ही है ना भाई। Presentvalue का मतलब समझता है ना भाई, जो इमीडिएट आज की उसकी वैल्यूएशन क्या है। आपने अगर, अ, नेट Presentvalue का कॉन्सेप्ट समझा तो उसमें समझा था भाई नेट फ्यूचर कैश फ्लो को आप कन्वर्ट करते हो Presentvalue में, तो ये तो तुरंत आपने पेमेंट किया है, तो ये तो आपका Presentvalue ही है। बट एक साल के बाद आपने कितना पेमेंट किया था सर पाँच हज़ार, सेकेंड ईयर के बाद कितना पेमेंट किया था पाँच हज़ार। आप ये बोलो सर टोटल मैंने कितना पेमेंट किया था टेन थाउजेंड, बट ये टॉपिक बोलता है नहीं टेन थाउजेंड नहीं है, क्योंकि उसकी ये तो आप फ्यूचर में पे करोगे ना, एक साल के बाद पेमेंट करोगे पाँच, फिर दूसरे साल के बाद पाँच, भाई एक एक साल के बाद, तो इसकी कुछ ना कुछ वैल्यू क्या हो रही होगी, कम हो रही होगी। तो एक एक साल का नहीं निकालना, टोटल आप बताओ भाई कितना। तो कॉमन सी बात है sir ten thousand future cash flow है, जब प्रेजेंट में कन्वर्ट किया तो इतना आंसर आ रहा है नाइन फोर नाइन एट आ रहा है। क्लियर है? मतलब नौ पाँच सौ आप बोल सकते हो उसको अगर राउंड फिगर किया जाए तो कितना, nine five hundred. Round figure अगर मैं करूंगा, मीन्स अप्रॉक्स अगर करूंगा तो नाइन फाइव हंड्रेड। ये क्या हो गया, ध्यान रखना, ये टेन थाउजेंड का हो गया, अ, Presentvalue. स्टार्टिंग से कितना पेमेंट किया था सर, फाइव थाउजेंड, फाइव थाउजेंड, तो टोटल हो गया चौदह पाँच सौ। ये क्या हो गया, ये क्या हो गया, ये हुआ आपका सर एक्चुअल प्राइस है किसका, जो भी टीवी था या जो भी था, देखते हैं क्या था क्वेश्चन में। <coughs> सॉरी, अब जरा क्वेश्चन समझते हैं जो मैंने बताया ना, अभी Presentvalue का कॉन्सेप्ट नहीं बताया कि भाई कैसे पता चला, अब समझते हैं question. Kartik, uh, Kartik purchase a TV set and paid rupees five thousand immediately, पाँच हज़ार उसने तुरंत पेमेंट किया, and other rupees five thousand after a year, एक साल के बाद उन्होंने पेमेंट किया पाँच हज़ार, and five thousand after two year, दो साल के बाद पाँच हज़ार, और फिर वो डेप्ट फ्री हो जाता है। आगे बोला find the price of TV set if the compoundinterest charge was, uh, three point five percent per annum. बोला टीवी सेट का प्राइस आप बताओ क्या है, तो प्राइस निकालना है आज के टाइम पे, ऐसा नहीं है टोटल, टोटल आप काउंट करोगे तो sir five plus five plus five fifteen हो गया, कितना हो गया, फिफ्टीन हो गया। बट एक्चुअल प्राइस जब काउंट किया प्रेजेंट वैल्यूएशन के अकॉर्डिंग तो कितना आया, फोर्टीन फाइव हंड्रेड आया है। आया कि नहीं आया, कैसे आया देखेंगे नहीं आपने भाई, नाइन फाइव हंड्रेड वो आता है Presentvalue टेन थाउजेंड का और फाइव थाउजेंड का स्टार्टिंग वाला कैश फ्लो। कैसे, जरा ध्यान दो इधर क्या बोल रहा हूँ मैं। Presentvalue आपने जो ये निकाला है ना नाइन फोर नाइन एट, ये किसका है, ये सिर्फ टेन थाउजेंड का है, ये तो फाइव थाउजेंड तो ऑलरेडी इनिशियल पेमेंट है आप बोल सकते हो, या फिर डाउन पेमेंट आप बोल दो। तो जब आप प्राइस निकालोगे, therefore the price of TV, तो कैसे निकालोगे, आप बोलोगे sir down payment plus PB. PB ध्यान रखना, पीबी क्यों लिखा जा रहा है, डाउन पेमेंट भी पीबी है, बट पीबी आपको ये दो का निकालना पड़ेगा, सिर्फ दो साल का। क्यों दो साल, क्योंकि फ्यूचर का ही Presentvalue आप निकालते हो, क्योंकि ये, ये तो ऑलरेडी Presentvalue है। तो आप इसको क्या करोगे, फाइव थाउजेंड प्लस ये कितना है नाइन फोर नाइन एट करना है, या फिर राउंड फिगर आप कर देना नाइन फाइव डबल जीरो, तो आपका फाइनल आंसर फोर्टीन फाइव हंड्रेड ये आ जाएगा टीवी का। क्लियर है कि नहीं? I think clear होगा। चलिए नोट कर लो आप, किसी बच्चे को ऐसा डाउट लगेगा तो ज़रूर मेंशन करना। क्लियर है?
और नहीं समझा ना तो आप एक एग्जांपल समझो यहाँ पे, जब दुकान से सर कोई भी सामान लेने जाते हो आप ईएमआई बेस पे, उसी पैटर्न में कुछ चल रहा है, क्लियर है कि नहीं? तो वहाँ पे क्या होता है, जैसे जो उसकी कैश प्राइस होती है, जैसे एग्जांपल आप समझो यहाँ पे कैश प्राइस होती है, कोई मोबाइल लेने जाते हो थर्टीन थाउजेंड, तो भाई अपने को पड़ता है फोर्टीन थाउजेंड। तो आप लोग क्या बोलते हो सर ये हमारा क्या चार्ज हुआ, interest. तो वही कॉन्सेप्ट हुआ, आप समझो ना भाई, five thousand, five thousand, five thousand, fifteen पे पेमेंट किया, इसका मतलब है सर interest भी कुछ चार्ज उसमें हुआ, थ्री पॉइंट फाइव समथिंग का चार्ज हुआ था, तो इसका मतलब है सर जो उसकी Presentvalue है वो कुछ ना कुछ कम होगी, तो कितना आई फोर्टीन फाइव हंड्रेड, फाइव हंड्रेड कम हुआ। क्लियर समझा कि नहीं? I think समझा होगा मैंने जो बोला है, नहीं समझा तो ज़रूर मेंशन करना। चलिए नोट कर लीजिए, क्लियर है? I think हर एक बच्चे का कॉन्सेप्ट यहाँ तक क्लियर है। आज हमने तीन एग्जांपल की प्रैक्टिस कर लिया, एक और क्लासेस की आएगी Presentvalue की, जिसमें रिमेनिंग जो भी एग्जांपल्स आपके बुक में बचे होंगे वो प्रैक्टिस करवा के मैं दे दूंगा। क्लियर है? I think हर एक बच्चे का कॉन्सेप्ट यहाँ तक क्लियर है। फिर भी किसी बच्चे को आज की क्लास को लेके कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन अगर क्रिएट होता है तो वो ज़रूर नीचे कमेंट में मेंशन करे, या फिर कॉन्सेप्ट क्लियर है, वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लग रही है तो वीडियो को लाइक करना है, और जितना ज़्यादा पॉसिबल हो सके चैनल का लिंक हमारे कॉमर्स सेक्शन वाले बच्चों को ज़रूर शेयर करें ताकि उनको इस चैनल से बहुत सारा बेनिफिट्स मिल सके। तो चलिए मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए thank you so much.